चमकौनी नाम के एक छोटी सी गाउं में एक बहुती सुन्दर बाग था लेकिन कोई भी गाउंवाला उस सुन्दर बाग में जाने से ड़रा करता था उनका मानना था कि अक्सर बाग के उस बार वाली गुपा के अंदर से किसी जिन्म की आवाजे आते हैं जो आते जाती लोगों को आवाजें देता है जिससे गाउं वाले कोहत दरा करते थे एक दन गाउं के दो यी वक्ट खेत पर आपस में बात करते हुए अरे भाई करने उस बाग की तरफ गया था वहाँ फिर से उस जिन की वही दरावनी आवाजें आ रही थी अरे क्यों भाई क्या करने गयते तुम वहाँ क्या तुम्हें पता नहीं बाग के पास वाले कुफा में जिन रहता है अगर वो तुम्हें कहीं कुछ कर देता तो आएंदा फिर उस बाग की तरफ मच जाना तभी वो वहाँ से बात करते हुए खेत से चले जाते हैं लेकिन इस गुफा का रहसे तो मैं जान कर रहूँगा सब गाउवाले डर के साए में आखर कब तक रहेंगे उसके बाद शाम हो गई और रांजा और उसका दोस्त अपने अपनी घर चले गए अगले दिन सुबह सारे गाउं में सिनाता था और रांजा के घर के बाहर उसकी लाश रखी हुई थे सुब रो रहे थे शाम को बस ये बोल के घर से निकला था कि आज एक रहसे से परदा उठाने जा रहा हूँ मेरे रांजा की बहादुरी उसे लेडू दू है मेरा बच्चा हो ना हो ये उसको भावाले दिन नहीं किया है हाँ उसी गाउं में धन्नो नाम का व्यक्ती रहता था जो एक व्यकारी था उसकी दो बेटियां थी रीमा और सीमा उन दोनों को रंग बिरंगे पुलों का बहुत शौक था बहुत दिन हो गए हैं चलो आज हम गाउं के बाग में चाहते हैं ना जाने क्या हमें पाबुजी उस बाग में चाने से मना करते हैं इस पूरे गामें एक वही जगह है जान कितने संदर संदर फूल होते हैं हाँ सीमा बुबाग सच में बहुत संदर है उस बाग में बहुत सिंदर सिंदर भूल होते हैं लेकिन बाउ जिए में चाने नहीं देते वह कहते हैं हमारा जानवा है सही नहीं होगा लेकिन गाउं के रांज़ा भाई की मौत के बाद तो गुपा और ज्यादा दुरावनी लगने लगी है अरे रिमा, यह सब छोटी बाते हैं, मुझे भी लगता है कि वहाँ कुछ नहीं है, चलो ठीक है, हम देलों कहीं बाग में जाएंगे, और हो सके तो क्या पता, राज़ा भाई की मात का रास भी वता चल जाएं? हाँ, कुछ नहीं है, वहाँ हम दोनों सुबह चलेंगे, तब तुम खुदी देख ले ना, लेकिन बाबुजी हम नहीं जाने देंगे सीमा, कर बाबुजी सुबह किसी काम से शेहर जाएंगे, उनके जाते ही हम दोनों बाग में जाएंगे, यह माँ अपना सिर हिलाती हुई, ठीक है, इसके बाब दोनों पहने अपने कमरे में जाकर सूचा भी है, अगली सुबह, देखो मेरी प्यारी बेटियों, मैं किसी काम से शेहर जा रहा हूँ, तुम दोनों अपना खया रखना, और उस बाग में फूल तोड़ने मत जाना, वो जगह अच्छी नहीं है, कोई जाने से मारा गया था, हम दोनों पहने इस बाग में नहीं जाएंगी, इसके बाब धन्य वहां से चला जाता है, उसके जाते ही दोनों पहने इस बाग की तरफ जाने लगते हैं, कि तभी गाउं का आदमी उन्हें देख लेता है, अरे सीमा और रिमा बिटिया, तुम इस ब अकसर किसी जिन की आवाज आती है, अरे काका, हम दोनों बस बाग में जा रहे हैं, वहां से कुछ भूल लेकर बस भी आ जाएंगे, आप जिंता मत कीजिए, हम बाग के उस तरफ फली गुफा में नहीं जाएंगे, चलो ठीक है बिटिया, लेकिन तुम दोनों शाम होने से पहले आ जाना, आच्छा, अब मैं चलता हूँ, इसके बाद वो आदमी नहीं से चला जाता है, थोड़ी दूर चलने पर सीमा और रेमा देखती हैं, कि दो चोर आपस में बातें कर रही होते हैं, अरे भाई, हम ये सही कर रहे हैं क्या, गाउवाले तो कहते हैं उस गुफा गाउं के सरपंच की है, मुझे तो लगता है, उसमें बहुत सारा खसाना होगा, सब गाउवालों को डराने का बहाना है, पस चलो, चल कर आज देखी डालते हैं इसके बात वो दोनों गुफा की ओर जाने लगते हैं, उन्हें गुफा की ओर जाता देख लेमार सीमा भी उनके पीछे जाने लगते हैं कि तभी वो देखती हैं कि वो दोनों चोर गुफा के अंदर जाने ही वाले होते हैं कि वहाँ एक ओरत आती है जो देखने में काफी भयानक होती है और उसके हाथ में एक टोकरी होती है जिसमें बहुत सारे रंग बिरंगे फल होते है तभी वो औरत उन दो चोरों से कहती है कहां जा रहे हो तुम दोनों क्या तुम्हें पता नहीं इस गुफा में एक जिन्न रहता है वो तुम्हें माल डालेगा चले जाओ यहां से, चले जाओ क्या कहा, जिन्न, अरे बाबा कि तभी उस जिन्न की आवाज आती है कौन है वहाँ, क्या कोई मुझे सुन पा रहा है अंदर आओ, निकालो मुझे यहां से जिन्न की ऐसी डरावनी आवाज सुन कर तो दोनों डर जाते है वारा भाया, भागो इस गुफा के अंदर तो सच में कोई दिन है, भागो यहां से और वो दोनों उनसे भाग जाते है मैंने तो पहले ही कहा था यहां दुबारा मताना, वो तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ीगा यह सब रीमा और सीमा देख रही थी कि तबी वहां रीमा और सीमा के सामने वो औरत आ जाती है जो देखने में काफी भयानक होती है जिसके हाथ में बहुत सारे रंग बिरंगे फल होते है कहा जा रही हो तुम दोनों? सीमा और रीमा तरती हुए हम तो बस तैसलिक बाग खुमने आई दुकागी मैं तो यही रहती हूँ यही बाग मेरा घर है तुम दोने यहां से जल्दी चली जाओ वहना वो जिन तुम्हें छोड़ेगा नहीं जाओ यहां से क्या सच में बाग के उस पारवाली कुफा में कोई जिन है काकी? हाँ और वो बहुत खतरनाक है तुम दोने यहां से जल्दी चली जाओ इसके बाद वो औरत महांसे चली जाती है मुझे बहुत दोड़ लग रहा है अब मैं इसके आगे नहीं जाओंगी मुझे लगता है, वे औरत सच बोल रही है वो जिन हमें मार डालेगा मैं नहीं जाएंगे इसको चाले ठीक है तुम मेरा यह इंतिजार करना मैं सिर्फ जानना चाहती हूँ क्या वाकरी वो आवाज जिनकी है या नहीं इसलिए मैं तो गफा के अंदर जा रही हूँ तुम यहां से कहें मत जाना मैं जल्दी यहां जाओंगी इसके बाद रीमा अकेले ही आगे चलती है रीमा चलते चलते उस गफा के तास पहुँच जाती है तभी एक आवाज उससमाई देती है जो काफी भारी होती है ऐसा लगता है जैसे किसी लोते हुए इंसान की आवाज हो वो कोई है यहां मुझे यहां से बाहर निकालो मैं इस कुफा में बरसों से कैद हूँ निकालो मुझे यहां से रीमा बड़ी हैरामी से वहीं खड़ी हो जाती है कौनो तुम और क्यों मुझे आवाज लगा रहे हूँ क्या तुम वही जिन हो जिसके बारे में गाँवाले बात करते हैं? क्या सच में तुम यहाँ इस गुफा में हो? हाँ, मैं जिन हूँ, मैं कई सालों से इसी गुफा में गैद हूँ मेरी सहयता करो लड़की, मेरी बात मानो, मैं तुम्हें कोई लुकसां नहीं पहुचाँगा तुम मुझे इस गुफा से आजाद कर सकती हो, इसके बाद मैं यहाँ से हमेशा के लिए चला जाओंगा, मेरी सहयता करो तब ही गुफा के दर्वाजे खोते हैं और रीमा उस गुफा के अंदर चली जाती है जैसे ही वो अंदर जाती है एक बहुत बड़ी अजीब से जानवर की परच्छाई उसे नजर आती है जो देखने में बहुत ही दरावनी होदी है आओ लड़ की तुम्हारा जिनकी इस गुफा में स्वागत है मैं कई सालों से गुफा के बहार आते जाते लोगों को आवाजा लगाता हूं सब गाउवाले डर कर भाग जाते हैं कोई भी गाउवाला, इस कुभा में आने की हिम्मत नहीं कर पाता। लेकिन तुम बहुत ही बहादुर वड़की हो, जो इस कुभा में अखिल चली आई हो। क्या तुम जिन हो judgments ? लेकिन तो मुझे दिखाई क्या नहीं दे रहे हो ? क्या तुम किसी को दिखाई नहीं दे सकते हैं नहीं मैं जिन नहीं हूँ लड़की मैं उस जिन की परचाई हूँ वो जिन तो इस कुफा के कैद खाने में बरसों से कैद है वो बाहर नहीं आ सकता है मैं उसकी परचाई हूँ परचाई तुम मुझे ये बताओ कि वो जिन इस गुफा में क्यात क्यों है क्याद जिनकी इस गुफा में रिहा आने का कोई मार्ग नहीं है मार्ग है लड़की और तुम इस मार्ग तक बहुत सकती हो लेकिन इसके लिए तुम्हें इस गुफा के तह jag खाने में जिन के पास जाना होगा वही जिन तुम्हें उसकी मुक्ति का रास बताएगा जिसके बाद रीमा हाथ में जलती हुई एक आग की मशाल लेकर उस गुफा की ओर जाती है जैसे ही रीमा देखाने के अंदर जाती है तो उसे एक आग जलती में दिखाए देती है जैसे ही उस आग के पास जाती है हे जिन मैं यह तुम्हारी मदद करने आई हूँ क्या तुम मुझे सुन सकते हो उसे उस जिन की आवाज आती है आओ बहादुर लड़की मैं तुम्हारा ही इंतिसार कर रहा हूँ मैं जानता हूँ कि तुम्ही मुझे इस कुभा से मुक्ते दिला सकती हो तुम्हारा इस कुभा में स्वागत है लड़की तुम बहुत ही बहादुर हो जो इस कुभा में आई हो मेरा नाम जिनाद है मैं यहाँ कई सालों से बंद हूँ मेरे सामने और जिन्नाद मैं तुमें देखना चाहती हूँ कि तभी अचानक से जिन्नाद उसके सामने आता है जो बहुत ही डरादना होता है एक बहुत ही भ्यानक सा दिखने वाला जिसके सिर पर एक लंग भी चोटी होती है जो काफी बड़ा होता है विमा के सामने वो आता है, उसे देखकर लिमत होए डर जाती है देखो, तुम डरो मत लड़की, मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा मैं जानता हूँ कि तुम मेरी मदद करने आई हो लेकिन मेरी मदद करना इतना भी आसान नहीं है तुम्हें एक बार और सोच सकती हो किया तुम वाकई मेरी मदद करना चाहती हो बताता हूं बहुत साल पहले इस गुफा में एक औरत रहती थी वो बहुत गरीब थी वो गुफा के बाहर वाले बाग से फल तोड़ा करती थी और उन्हें ही खाया करती थी एक दिन उसने बाग के सारे फल दोड़ लिये और यहाँ इस कुफा में लेकर आ गई उन्ही फलों के बीच एक रहसे मई फल भी था जो बहुत ही चमकदार था और जिस पर मेरी नजर थी वो फल मेरी उम्र सौ साल और बढ़ा सकता था लेकिन मैं उस फल को तक तक नहीं चू सकता था जब तक कोई इनसान उस फल को उसके पेड़ से तोड़ ना ले एक दिन वो आरत चमकदार फल को उसके पेड़ से तोड़ कर इस कुफा में ले आई जब मैंने देखा तो मैं उसके पीछे इसी कुफा में आ गया और मैंने उससे कहा कि ए औरत तुम जो बाग से सबसे सुन्दर और चमकदार फल तोड़ कर लाई हो वो मुझे दे दो इसके बदले में तुम जो भी दो इच्छाएं मागोगी वो पूरी होंगी ठीक है मैं तुम्हें बाग देती हूँ लेकिन मेरी दो इच्छा है पहली ये कि तुम मुझे बरदान दो आज से ये बाग मेरा होगा और दूसरी ये कि तुम इस गुफा में ही कैद रहोगे ताकि इस बाग में कोई भी तुम्हाय डो़ से ना सके और हमेशा के लिए मैं ही इस बाग में राज करूँ वो औरत मुझे फल दो दे देती है उस फल से मेरी उम्र तो सौ साल बढ़ गाई लेकिन उस औरत को दिये गए वरदान की बजह से मैं यहीं कैद हो गया तब से ही मैं इस तहखाने में कैद हूँ क्या अब से पहले किसी में आप यहां से तहर निकलने की कोशिश नहीं की? इस से पहले गाउं के एक लड़के ने मुझे बचाने की हिम्मत दिखाई थी लेकिन जैसे ही वो लड़का उस चमतकारी फल को लेकर गुपा में आ रहा था तभी इस बूड़ी औरत ने उसको मौत के घात उता दिया और सारे गाउं में बात प्हल गई कि मैंने उसको मारा है हाँ वो लड़का हमारे गाउं का रांचा पहिया थी उसको इस बूड़ी औरत ने मारा मैं आप यहांसे अज़ाद जरूर करवाँगी लेकिन मुझे तुम्हें यहां से असाद कराने के लिए करना क्या होगा तुम्हें यहां से उस बाग में जाना होगा वहां तुम्हें उस बाग में रहने वाली उसी औरत की जोपड़ी दिखेगी जिसके कारण मैं इस कुफा में गैद हूँ तुम्हें उसकी जोपड़ी में जाना होगा वहां से तुम्हें सबसे सुन्दर और चमकदार फल लाना होगा मेरी मुक्ति का राज उस फल में ही कैद है ध्यान रखना बहादुर लड़की उस औरत की जोपड़ी में कोई नहीं जा सकता है जब वो सो रही होगी तुम्हें तब ही जाना होगा और उसकी फलों की टोकरी में से सबसे चमकता फल लेकर आना होगा उसी फल में तुम्हें मेरी मुक्ति का राज मिनेगा लेकिन तुम्हें ये काम बड़ी होश्यारी से करना होगा अगर उस ओरत को पता चल गया तो वो तुम्हें सिंदा नहीं छोड़ेगी ठीक है जिन मैं तुम्हारे लिए वो चमकतार फल सरूर लेकर आऊँगी मैं तुम्हारा इंतिजार करूँगा बहादूर लड़की इसके बाद रीमा वहां से बाग में जाती है और उस ओरत की जोपड़ी की ओर बढ़ने लगती है लेमा देखती है कि उस ओरत की जोपड़ी में कोई नहीं है वह इधर इधर देखती है और उस जोपड़ी के अंदर चली जाती है रीमा अंबर जाकर देखती है कि बहुत सारे फ़ल उस औरत की छोपड़ी में रखे है अरे ये तो कितने सारे फ़ल है लेकिनन सब में कोई भी फ़ल बहुत ज्यादा नहीं चमक रहा तो भी अचानक रीमा देखती है कि वही औरत अपने छोपड़ी की तरफ आ रही है ये देखते ही रीमा दर्वासे के पीछे छुप जाती है वो औरत अपने छोपड़ी में आती है और उसके हाथ में एक टोकरी होती है जिसमें बहुत सारे फ़ल रखे होते है वो अपने टोकरी एक टेबल पर रखतेती है और पास ही पड़ी चारपाई पर सूजाती है ये देख थोड़ी दिर बाद रीमा बाहर आती है और उन फलों की टोकरी में से सबसे चमकतार फल देखती है लता है यही वेच्च मतार फल है जिसके बारे में वो जिन बात कर रहा था रूको लर्की तुम मेरा इजादु फल लेकर कहा जा रही हो तुझे मेरा फल वापस करो वेना मैं तुम ही आजसे नहीं जाने दूंगी रीमा यह सुनकर डर जाती है यह सुनकर रीमा वहां से उस फल को लेकर भागने लगती है और वो औरत भी उसके पीछे ही भागने लगती है वीमा भागते ही भागते उस गुफा में पहुँच जाती है जैसे ही वो गुफा में पहुचती है वो जादो ही फल उसके हाथ से नीचे गिर जाता है जिसके गिरते ही तोती में बदल जाता है रीमा यह देखकर हैरान हो जाती है, तभी वो औरत वहाँ आ जाती है यह तुम ने क्या क्या लर्गी, इस जादू फल को नीचे किरा दिया वो अभी तोता तुम्हें इस जिन्र की आजादी का सबसे आखरी रास्ता बताएगा वो औरत रीमा को जैसे ही अपने हाथों से मारने आगे बढ़ती है, वो औरत अचानक से आख में जलने लगती है जिसे देख रीमा हैरान हो जाती है, तभी एक आवाज सुनाई देती है, जो उस जिन्र की परच्छाई की होती है डरो मत बहादूर लड़की, इस लालची औरत को इसके किये की सजा मिल चुकी है अब तुम्हें अपनी मंजल का आखरी बढ़ाओ पार करना है, जिसमें ये तोता तुम्हारी मदद करेगा तभी अचानक से ये तोता उन्हें लगता है, और कुफा में उसी तरफ भागने लगता है, जहां वो जिन्र क्याद था ये मदधी उसके पीछे पीछे चलने लगती है पुतोता एक छोटी सी खिड़की के पास जा बैठता है, जो काफी चमक रही थी, तभी तोते की आवाज आती है सुनो बहादूर लड़की, तुम्हें इस चमकदार खिड़की को खोलना होगा, जिसकी चावी तुम्हें धोड़नी होगी मैं तुम्हें दो रास्ते बताऊंगा, जिस पर चलके तुम्हें इस खिड़की को खोलने वाली चावी मिलेगी लेकिन दो रास्तों मैंसे तुम्हें कोई एक रास्ता चुनना होगा पहला रास्ता एक गुलाब के फूल की तरफ जाता है, जो बाग की तरफ है दूसरा रास्ता एक अंधेरी की तरफ है जो इसी गुफा में उस तहखानी की तरफ जाता है जहां लो जिन कैद है जाओ और अपना रास्ता चुन लो वीमा काफी देर सोचने के बाद मैं गुफा वाना रास्ता ही चुनंगी जो अंधेरी की तरफ जाता हूँ जिसके बाद वीमा गुफा की उड़ चलने लगती है कि तबी वीमा को एक सिक्का दिखाई देता है अरे यह दो चमकता है सिक्का यहां के से आया और यह सिक्का अदने चमक क्यों रहा है वीमा जैसे वो सिक्का हाथ में उठाती है पूरी गुफा में रोश्णी हो जाती है अरे, ये तो पूरी गुफा में रोश्णी हो गई तब ही वे सिक्का अचानक उलने लगा अरे, ये सिक्का उड़के रहा है वीमा उस सिक्के के पीछे-पीछे चलने लगती है थोड़े दूर चलने पर रीमा देखती है कि चार चावियां अलग अलग रंग की थी जो हमाने पूर गही थी अरे ये तो वही चावियां है जिसके बारे में वह तोता बता रहा था लेकिन अम इन में से सही चावि कौँ सी होगी ये कैसे पता चले तबी रीमा को एक आवाज आई जिस जिन्म की पर चाएगी थी बहादूर लड़की तुम्हें इन में से एक चावि उठानी है याद रखना तुम्हें एक सही चावि उठानी है लेकिन याद रहे तुम्हें बड़ी होश्यारी से ही एक चावि उठानी होगी अगर तुमने गलती से गलत चावी चुन ली तो ये चारो चावियां गायब हो जाएंगी और तुम कभी भी जिनको आजाद नहीं कर पाओगी ये सुन रीमा हैरान हो जाती है काफी देल सूचने के बाद लीमा देखती है कि चारो चावियों में से एक चावी बहुत बड़ी थी जो लाल रंग की थी और जिस चमकदार फल के गिरने से वो तूता बना था वो भी लाल ही रंग का था लीमा समझ कई कि लाल वाले चावी चुननी है उसके लाल चावी चुनते ही बाकी सारी चावियां गायब हो गए और फिर तबी फिर सिर्ट जिन्म की परचाई की आवाज आई शाबाश बहादूर लड़की तुम्हारी सोच बूच की वजह से आखिरकार तुमने बिलकुल सही चावी चुन ली अब जाओ उस खिरकी के पास और खोल दो सही लीमा उसी खिरकी के पास जाती है और देखती है कि अभी भी वो दोता उस खिड़की के पास ही बैठा था ये देखो मैं उस खिड़की की चाबी ले आई हूँ तुम वाकई बहुत बहादूर हो नर्की अब तुम इस चाबी से इस खिड़की को खोल दो वीमा जैसे है उस चाबी को खिड़की में लगाती है, खिड़की अचानक से खोल जाती है वीमा देखती है, उस खिड़की के बाहर बहुत रोश्नी थी जिसकी चारों तरफ बहुत सारे चमकदार फर चमक रहे थी और बहुत सारे तिदलियां उनके पास मन रा रही थी वो तोटा उस खिड़की में उड़ता हुआ चला जाता है और तोटा खिड़की के बाहर जाते ही उस जिन्म में बदर जाता है वो कई सालों से एक कुफा में बन था तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद लड़की तुम्ने मुझे इस कुफा से आजात कर दिया तुम एक मिडर और सहसी लड़की हो तुम जो भी मांगोगी मैं वो तुम्हें दूँगा बोलो क्या इच्छा है तुम्हारी क्या सच में अब तुम आजाद हो गई हो अब तुम इस कुफा में नहीं हो आब सब गावाले ये आसकेंगे मैं और मेरी पेहन भी बाग में आसकेंगे कभी भी हाँ बहादूर लड़की अब किसी को भी डरने की कोई सरुत नहीं है अब मैं इस गुफा से बाहर आ गया हूँ अपनी दुनिया में अब मैं किसी को आवाज़े नहीं दूँगा तुम जब चाहो यहां आ सकती हो तुम्हारी ही वजह से मैं आजाद हो पाया हूँ तुम मुझसे जो भी मांगोगी मैं तुम्हें वही दूँगा बोलो क्या इच्छा है तुम्हारी जिम मैं कुछ नहीं मांगना चाहती हूँ लेकिन अगर तुम सच में मेरी इच्छा पूरी करना चाहते हो तो गुपा के सामने बाले दाग से मुझे बहुत प्यार है इसमें रंग पिरन के फूर मुझे बहुत पसंद है मैं चाहती हूँ कि ये बाग हमेशा ऐसे ही खी खिलाता रहे इसके फूर कभी न मुर्जाएं ठीक है बहादुर लड़की तुम्हारी ये च्छा जरूर पूरी करूँगा अब ये बाग हमेशा यूँ ही रहेगा कभी भी मुर्जाएगा नहीं तुम अब जब भी इस बाग के फूलों को देखोगी तो ये हमेशा खिले रहेंगे अच्छा अब मैं हमेशा के लिए यहां से जा रहा हूँ इसके बाद वो जिल्म गायब हो जाता है और खिलकी बंद हो जाती है लीमा जब गुपा से बाहर निकलती है तुस सब गाउं वाले धन्नों और सीमा बाहर खड़े होते हैं अरे मेरी बिठ्विया आ गई तु वापस उस जिन ने तुझे कुछ किया तो नहीं आखे क्यों गई थी तु उस गुपा के अंदर अगर वो जिन तुझे मार डालता तो क्या करता मैं दीदी तुझे तो ओना क्या सच में तुम्हें इस जिन में कुछ नहीं किया बाबुजी मैं तुलकुल ठीक हूँ अब अंदर कोई जिन नहीं है इस गुपा के अंदर जो जिन था अब वो हमेशा के लिए इस गुपा से चला गया है अब आप सभी को डैने की कोई जरूरत नहीं है अब कोई भी यहां आ सकता है अरे क्या पोल रही हो रही मा बिटिया अखर कहां क्या हो जिन जो आते जाते लिगो को आवाज़त दिया करता था में मा गाववालों को सारी बात बताती है थोड़ी देर बात गाववाले बहुत खुश होते है और रीमा से बिलते है अरे रीमा बिटिया तुम तो सच मुच मैं बहुत बहादर हो तुम्हारी वजह से ही अब वो जिन इस गुफा से आजाद हो गया है अब हम गाववालों को डरने की कोई जरूरत नहीं है और राज़ा की मौत का रहसे भी सब गाववालों को पता चल गया